देखिए CHAMPIONS TROPHY पे काफी बात हुई। CHAMPIONS TROPHY पे बार बार हमें अब तीन चार महीने रह गए हैं। पाकिस्तान ने बोला जी हम बदरपुर ईंट मिट्टी सब कुछ लगा रहे हैं अपने ग्राउंड्स में और कोशिश कर रहे हैं कि हमारे ग्राउंड जितनी जल्दी तैयार हो जाए। मोहसिन नकवी ने भी बोला कि भाई मुझे तो नहीं लगता कि इंडिया को कोई प्रॉब्लम होगी, इंडिया ने मना नहीं करा तो इंडिया भी मोस्ट प्रॉब्ली पाकिस्तान आएगी।
एक बार आप मैं
हमने होटल में कमरे बुक करा दिए हैं, हमने दरिया बिछा दी हैं ग्राउंड के बाहर, हम पलके बिछा के बैठे हैं, खाना भी
हम्म।
Five star hotels.
सारा बनवा लिया, सब कुछ, चद्दर लेके बैठे हैं मोहसिन नकवी रोड के ऊपर, सब कुछ बातें हो गई।
हम्म।
लेकिन असलियत यह है कि इंडिया पाकिस्तान नहीं जा रही है।
हाँ जी।
अ, पहले हमने हाइब्रिड मॉडल का सुना था कि मोस्ट प्रॉब्ली इंडिया के जो मैचेस होंगे दुबई वगैरह में होंगे, अब वो हाइब्रिड मॉडल भी नहीं होने वाला शायद। तो पढ़ रहे हैं हम, in a significant development around Champions Trophy 2025, the ICC is mulling to move the prestigious 50 over tournament completely out of Pakistan.
भाई साहब।
मतलब कि ICC और जय शाह साहब अब ये सोच रहे हैं कि CHAMPIONS TROPHY को पाकिस्तान से बाहर ही ले जाया जाए, एक भी मैच वहां पे ना हो। Uh, it is a big blow to PCB and Pakistan as latest reports suggest that ICC is exploring an option of moving the tournament to Dubai. UAE का तो नाम पहले भी चल रहा था, दुबई, श्रीलंका और इवन साउथ अफ्रीका। तो अब क्या लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या हुई है कि हाइब्रिड मॉडल तो छोड़ ही दो कि पाकिस्तान में जैसे एशिया कप में करा था, पाकिस्तान में खाना पूर्ति के लिए दो तीन मैचेस कर लिए और बाकी मैचेस श्रीलंका में करवा लिए मेन, है ना। पाकिस्तान ने खुद होस्ट होके एशिया कप में एक मैच खेला था पाकिस्तान में, पाकिस्तान वर्सेस नेपाल, और बाकी हुआ था नेपाल वर्सेस श्रीलंका, नेपाल वर्सेस बांग्लादेश, ये सब हुआ था, ठीक है ना। तीन चार मैच हुए थे वहां पे पाकिस्तान में, बाकी सारा टूर्नामेंट श्रीलंका में हुआ था। आई वॉश था वो बेसिकली, फालतू की बात थी, हाइब्रिड मॉडल कराने की जरूरत नहीं थी। और अब क्योंकि ICC के चेयरमैन हैं जय शाह साहब, तो अब ये लेटेस्ट रिपोर्ट्स आ रही है कि CHAMPIONS TROPHY पूरा का पूरा पाकिस्तान से बाहर शिफ्ट हो रहा है और पाकिस्तान में एक भी मैच नहीं होगा।
हम्म।
वो जो भी उन्होंने मिट्टी पत्थर बदरपुर रोड़ी ईंट लगाई थी वहां पे ग्राउंड में अपने, तो वो अब पता नहीं खर्चा कहां से निकलेगा। तो ये लोग या तो यूएई जाएंगे या श्रीलंका का नाम नाम आ रहा है, और साउथ अफ्रीका का भी लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि साउथ अफ्रीका का भी नाम आ रहा है। और मैं फिर वही बोलूंगा कि ये तो होना ही था, आज नहीं तो कल आपको ये बताना ही था कि भैया इंडिया अपनी गेम्स कहां खेल रही है, बिकॉज इंडिया ने तो पाकिस्तान जाना नहीं है।
हम्म।
सिंपल बात यही है, इंडिया पाकिस्तान नहीं जाएगा। अब आप हाइब्रिड मॉडल करवाओ या पाकिस्तान से बाहर टूर्नामेंट करवाओ, ये दो ही ऑप्शन है। पाकिस्तान में टूर्नामेंट कराना है तो फिर इंडिया की गेम्स बाहर होगी। पहले हमने क्या सुना था कि इंडिया अगर फाइनल पहुंचता है तो फाइनल होगा यूएई में, दुबई में।
यूएई में।
अगर इंडिया फाइनल नहीं पहुंचता, जो कि होने नहीं वाला, तब आपका लाहौर में होगा फाइनल। अभी स्लेटेड फॉर लाहौर है, लेकिन अब लेटेस्ट रिपोर्ट्स में ये हो रहा है कि पूरा का पूरा टूर्नामेंट हाइब्रिड तो छोड़ ही दो, टूर्नामेंट ही पूरा का पूरा पाकिस्तान से बाहर होगा।
तो हम तो फाइनल पहुंच रहे हैं।
Big blow to PCB and Pakistan. ICC is exploring an option of moving the tournament to Dubai, Sri Lanka और इवन साउथ अफ्रीका।
नहीं ये तो आ, मतलब इसमें एक पेज ये भी है। चलो अभी तो खैर अलग अलग रिपोर्ट अलग अलग रिपोर्ट है हर तरीके से आ रही है।
एक बार आप ग्रुप देख लेते।
अपने अपने हिसाब से चीज़ें बद, बदली बदली जा रही क्योंकि कल जो रिपोर्ट आई थी उसमें ये भी कहा जा रहा था कि जी फाइनल जो है वो दुबई में होगा और हाइब्रिड मॉडल का भी एक ऑप्शन है। तो अभी तो मुझे लगता है कि इसमें कोई भी चीज़ आप देखोगे ना तो क्योंकि वो भी अगर रिनोवेशन अगर कर रहे हैं तो ऐसी बात नहीं है कि बातचीत नहीं होगी। शायद मुझे लगता है कि हाइब्रिड मॉडल ही एक बेहतर सॉल्यूशन होगा इसका क्योंकि पूरा का पूरा टूर्नामेंट अब वो भी उतने सालों के बाद पाकिस्तान के अंदर CHAMPIONS TROPHY हो रहा है। वो वो भी चाहेंगे कुछ मैचेस यहाँ मिल जाए कलेश मच जाएगा क्योंकि अगर आप सोच रहे हो कि पूरा का पूरा टूर्नामेंट उठा के बाहर करवा दे एक
कलेश मच जाएगा लेकिन।
अरे बाहर करवाओ यार, क्या कलेश करवाएँगे वो लोग।
पूरा सेटअप यार एक्स्ट्रा आपको सारी चीज़ें तय करनी पड़ेगी
नहीं देखो नितिन, पिछली
मैं यही
ना लास्ट मोमेंट
बार भी
पढ़ता था कि
में।
आपने जब प्रेशर डाला था, आपने बहुत प्रेशर डाला था कि एशिया कप वहां पे नहीं होगा।
हाँ।
ICC के जो आला अधिकारी थे, बिकॉज उसके तुरंत बाद वर्ल्ड कप था, तो पाकिस्तान ने थ्रेटन करा था कि हम वर्ल्ड कप में नहीं आएंगे।
हम्म।
ICC का आला अधिकारी इस बार जय साहब हैं।
ICC के आला अधिकारी वहां पे गए थे, उनसे मिले थे। फिर आपको याद होगा जका अशरफ के साथ भी जय शाह की तस्वीर आई थी।
हम्म।
They met
hmm.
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 outside of Pakistan, some other country, right, और अच्छी तस्वीर आई थी। उसके बाद आपको यह सुनने में मिला था कि भाई हाइब्रिड मॉडल पे हामी भर लिया, और हाइब्रिड मॉडल पाकिस्तान ने ही प्रपोज किया था कि हाइब्रिड मॉडल कर लो, आप बाहर कर लो, लेकिन इतना भी हमें we bent over backwards, इतना भी हमें जलील मत करो, राइट?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर आप बिल्कुल ही अड़ जाओगे कि हम पाकिस्तान भी नहीं आएंगे और पाकिस्तान में एक भी मैच भी नहीं होगा, पाकिस्तान होस्ट भी नहीं करेगा, तो हम खेलते ही नहीं फिर।
इज्जत क्या रह जाएगी?
नहीं नहीं खेलते ही नहीं फिर हम, फिर आप एशिया कप खुद करवा लो जिसमें पैसा नहीं आता इतना।
हम्म।
इंडिया खेलता है तो पैसा आ जाता, लेकिन इंडिया पाकिस्तान से तो फिर नेक्स्ट लेवल ही हो जाता ना। तो अभी भी अगर पाकिस्तान अड़ जाए कि नहीं जी CHAMPIONS TROPHY का अगर कोई भी मैच पाकिस्तान में नहीं होता, अगर आपने बाहर ही कराना है तो हम खेलते ही नहीं, फिर आप खुद ही करा लो, आपको मुश्किल पड़ेगी।
लेकिन मैं हम्म।
हाँ वो स्ट्रिंग राइट्स तो फिर आपने दी हुई है।
आप उसमें ICC को थोड़ा सा बेंड होना पड़ेगा, बिकॉज जय शाह साहब को भी पता है कि without Pakistan, India Pakistan game almost 80% revenue आता है वहां से, सारा पैसा ही वहीं से आता है इंडिया पाकिस्तान से, राइट?
हम्म। सारा वहीं से आता है शेयर। हम्म।
तो अगर इंडिया पाकिस्तान गेम से इतना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है तो क्या आप ये कर सकते हो कि नहीं जी हम पूरा ही बाहर शिफ्ट कर देंगे और यही तुम्हें हमें हमारी बात माननी पड़ेगी? वो अड़ भी सकते हैं कि भाई अगर आप पूरा बाहर कर रहे हैं, इज्जत पे बात आ रही है, तो आप खुद ही खेल लो। हालांकि उनको पैसा मिलेगा तो शायद वो मना नहीं करेंगे।
एक रिपोर्ट आई थी दो तीन महीनों पहले, दो तीन महीने पहले, जिसमें पूरा बजट तैयार किया गया था ICC की तरफ से।
हम्म,
वो रिपोर्टेडली रिपोर्ट थी वो, उसमें ये तय किया गया था कि अगर पूरा टूर्नामेंट हमें बाहर कराना पड़ जाता है तो उसके लिए भी एक्स्ट्रा पैसे पहले से रखे हुए हैं। वो सब
वो अलग बात है, वो
अरे फंड्स की
तैयारियां हैं अगर सारा बाहर जाना पड़ता
अलग बात है, लेकिन उन्होंने
प्रॉब्लम नहीं है फंड।
तो।
पहले पाकिस्तान को अलॉट कर दिया थे पैसे,
हाँ।
हाँ,
ये भी आपको याद होगा,
ये भी अलॉट किया था।
ये ये भी याद है।
इन्होंने पाकिस्तान को पहले पैसे अलॉट कर दिए थे उसके लिए, टूर्नामेंट के लिए, और कुछ मैचेस बाहर कराने के लिए करे थे, अलग से पैसे रखे थे कुछ मैचेस बाहर कराने के लिए।
हम्म। हाँ और अलग से अलग से बजट रखा हुआ था अलॉट करने के बाद।
लेकिन अब अगर ये वाकई पूरा का पूरा बाहर शिफ्ट करने की सोच रहे हैं इतना आसान नहीं होगा।
लगा।
आसान नहीं होने वाला।
या तो इनकी मोहसिन नकवी से कोई डील हो गई है,
हम्म।
हम्म।
या तो मोहसिन नकवी से डील हो जाए जय शाह साहब की कि भाई देखो तुम इतना पैसा कमाओगे उसके ऊपर इतना और दे देंगे, तो फालतू में आप सिर्फ ये बोलो कि भैया ग्राउंड इस लेवल के नहीं है अभी कि हम इंटरनेशनल टूर्नामेंट जो है वो होस्ट कर लें।
हम्म। तैयार नहीं हो पाया। हम्म।
आपकी पिचेस पे देख ही रहे हो कपड़े फट रहे हैं आपके, तो फिर आप ये करो कि चुपचाप फिंगर ऑफ बेइज्जती क्या, देखिए अब
लेकिन फिर ये भी बेइज्जती वाली बात, बेइज्जती वाली बात नहीं हो जाएगी कि अगर ये तीन महीने पहले उन्होंने ग्राउंड रेनोवेशन तैयार करना शुरू किया और अपनी आवाम को बोल रहे हैं कि जी ये ग्राउंड तैयार नहीं हो पाया, इस वजह से CHAMPIONS TROPHY नहीं होस्ट कर पाए।
वैसे कितनी इज्जत है, वैसे कितनी इज्जत है पाकिस्तान की, नहीं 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 वैसे कितनी इज्जत है उन लोग।
इज्जत तो खैर कुछ ना है, कोई ना है CRICKET के मामले में तो बिल्कुल नहीं है आज के टाइम में, स्टैंडर्ड गिर चुका है।
देखो इज्जत इज्जत विज्जत का ध्यान आप पहले ना अपना मईशत, अपनी इकोनॉमी को ठीक करो,
हम्म।
हम्म।
उसके बाद ये सारी फालतू की इज्जत और ये खोखली ईगो दिखाओ।
हम्म।
ये खोखली ईगो बाजी से कुछ नहीं मिलने वाला। अगर ICC चाह रही है, देखो जिसकी लाठी उसकी भैंस, अगर ICC चाह रहे हैं, जय शाह साहब चाह रहे हैं कि नहीं भाई पाकिस्तान में नहीं करना हमने, हमारी गवर्नमेंट नहीं चाहती, हमारे पास पावर है, तो बाहर ही जाएंगे।
हम्म।
नहीं तो फिर सवाल ये उठता है ना कि अभी हाल ही में जो रिपोर्ट आया था कि ICC के ऑफिशियल्स आए थे, आपको याद होगा, पाँच दिन के
मिलने विजिट गेयर किया था।
पिछली बार भी आए थे,
विजिट किया था, सिक्योरिटी के बारे में भी देखा था,
जयशाह साहब नहीं थे ना।
अरे तो जैसा साहब तो एक तारीख से ज्वाइन कर रहे
इसके साथ आपका यहाँ पे
उससे फर्क नहीं पड़ता।
अरे
कन्वीनियंस वगैरह क्या है सब कुछ देखा
मैं फिर
चेयरमैन तो जयशाह साहब है ना।
था, और सब में five star rating.
कह रहा हूं कि hundred, hundred and ten percent ये बहुत ज्यादा बड़ा झटका लगेगा और इतना आसान नहीं होगा कि पूरा का पूरा टूर्नामेंट आप बाहर करा लो।
हाँ।
वही।
और पिछली बार भी in with all due respect to all the reports and media and everything, पिछली बार भी हाइब्रिड मॉडल से पहले
हम्म।
यही बातें हो रही थी।
सारे लोग बोल रहे थे कि हाइब्रिड क्या होता है, क्यों करेंगे हाइब्रिड, हम नहीं कर रहे हाइब्रिड, हम तो श्रीलंका में कराएंगे पूरा।
हाँ, क्योंकि सारा टूर्नामेंट बाहर हो जाएगा। हम्म।
तब वो अड़ गए थे। और एंड में आपने ये, आप जो पत्रकार आपके पहले बोल रहे थे कि पाकिस्तान में कोई मैच नहीं होगा, उन्होंने बाद में बोला कि नहीं जी हाइब्रिड मॉडल हो रहा है, बिकॉज आपने अनाउंस कर दिया BCCI, अ, एसीसी ने, एशियन CRICKET काउंसिल ने।
हम्म।
तो इस बार भी let's wait for an official announcement,
hmm.
Hmm.
Because लग तो यही रहा है कि पाकिस्तान में इंडिया नहीं खेलने वाला, राइट, इंडिया पाकिस्तान नहीं जाने वाला, कम से कम इतना तो हमें पता है।
हम्म।
ये तो फ-, ये तो कंफर्म है।
अब दो ही ऑप्शन बच गए कि हाइब्रिड मॉडल होगा या फिर पूरा बाहर होगा, और पूरा का पूरा टूर्नामेंट बाहर होना बहुत बड़ी बात है भाई।
हम्म। तो पूरा का पूरा लास्ट मोमेंट अरेंजमेंट करना, फिर उस कंट्री को वो,
मतलब उसके बाद, उसके बाद आप एक, एक बात से ये सोच लो कि पाकिस्तान फिर जिंदगी में किस मुंह से वो उम्मीद करेंगे कि हम कोई ICC टूर्नामेंट होस्ट करेंगे,
हम्म।
होस्ट कर सकें।
नहीं कर पाएंगे वो।
वही बात है। और लास्ट मोमेंट में
तो बस अगर यहीं पर आपने अपनी बात मनवा ली, बाकी जो भी शेड्यूल्ड होगा कि ये वाला वर्ल्ड कप होगा या वो होगा, वो होना ही नहीं वाला।
हम्म।
और कैलेंडर में भी तो आपको देखना पड़ेगा ना। अब चलो यूएई में तो क्योंकि हाँ, लगातार CRICKET चलता रहता है, वहां पर कुछ मैचेस इंडिया के दे दिए, वो समझ में आता है। पूरा का पूरा टूर्नामेंट ले जाना यानी कि आपको उस बोर्ड को भी तैयार ब-, ब-, बता के रखना पड़ेगा, वहां भी तो इंतजामात करने पड़ेंगे आपको। तो ऐसी बात नहीं है ना लास्ट मोमेंट में आपने एक महीने में सारा चीज कर लिया, चेंज कर दिया, और फिर आपको बोर्ड को भी तैयार कर लिया, उस तरीके से ग्राउंड तैयार हो गया, तो बहुत चीजें देखनी पड़ती है।
नहीं नहीं पांडे जी, अंदर अंदर बात हो चुकी है, नहीं तो यहाँ पे आके सिक्योरिटी की बात और आपके कन्वीनियंस की बात और ए टू जेड, हाँ वो सारी चीजें हैं।
हाइब्रिड मॉडल मैं अभी भी मानता हूं, मैं अभी भी मानता हूं हाइब्रिड मॉडल एक ऑप्शन हो सकता है, बट पूरा टूर्नामेंट बाहर चला जाए ये थोड़ा सा अभी मुश्किल लग रहा है मेरे लिए।
हाँ मुझे वही लग रहा है, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, और वजह भी है।